नमस्कार निव्जेटीन मध्यप्रदेश 37 गर्ड आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाठक शुरुबात करेंगे बुलिटन की बीजापूर की खबर के साथ बीजापूर में पुलिस ने बड़ी काम्याबी हासल की है तीन IED बरामत किये हैं आप देखिए तस्वीरों में क्योंकि ज़ानों को नुकसान पहुचाने के रिरे नक्सली तरह-टरा के अधकंडे अपनाते हैं और इस बीज़ नक्सली ji ने जो कोशिश यहाँ पर की थी जवानों को नुकसान पहुचाने की वो कोशिश नाकाम साबित हुई है और इन्हें नश्ट किया गया तीन IED बरामत किये गए हैं और निश्क्रिय किये गए हैं तीनों ही IED को नकसलियों के निशाने पर जवान थे दो पाइप बम और एक कुकर बम भी मौके से मिला है तो यह तस्वीर उसके हम दिखा रहे हैं exclusively किस तरह के हत्गंडे नकसलियों अपनाते हैं आप देखिए जवानों को नुकसान पहुचाने के लिए लेकिन इस कोशिश को नाकाम साबित किया है सेना के जवानों ने और सुरक्षा बलो ने जितनी भी फोर्सेज वहाँ पर तैनात होती है उनकी समझ बूज के साथ सोच बूज के साथ ही हो पाया और इस बम को निश्क्रियक किया जा सका दिनेश गुपता संबादाता साथ उड़ गए है दिनेश जो कोशिश थी नक्सलियों की उसे जवानों ने नाकाम साबित किया सुरच्चा बलो के जवानों को एक बड़ी सबलता हासिल हुई है जो नक्सलियों के द्वारा सीरियल बम लगा गया थै सुरच्चा बलो के जवानों को नुक्सान पहुंचाने के लिए सुरच्चा बलो के मुस्तेदी से या जो नक्सलियों के कर्तुत को विफल्ट में विफल्टा के रुप में पहुंचा दिया है सुरच्चा बलो के जवानों ने श्रच्छाबलों के जवानों ने समय रहते हैं नाकाम कर दिया इस तो सुरच्छाबलों को नुक्सान पहुंचा रहें कि बड़ी साजी सरची गए थी अभी भी क्या सर्च ऑप्रेशन जारी है पिछले दिनों से ही चारों जिलों में चैनारायनपूर की बात करें बीजापूर दंतेवारा सुक्मा सगन सर्चिंग अभ्यान जारी है और इसी अभ्यान के दर्मियान कई मुट्वेड भी है और ऐसे जो नक्स्री दोरा आइडी प्लांक किये जाते हैं ऐसे आइडीयों को कई पार विफलता भी विफल भी किया गया है सुरच्छाबलों के जवान दोर दोर लगातार सर्चिंग अभ्यान भी जारी है और और भी कई सर्चिंग अभ्यान के दर्मियान मुट्वेड भी है यह निरंतर यह जो प्रक्रिया है जारी है बस्तर में लाल अतंग जो जारी है उस पर लगाम लगाने के लिए कहिना कई सुरच्छाबलों के जवानों का होसला भी बड़ा बुलंडियों पर है जिसमें एक सुरच्छाबल के जान भी शेंद हुआ है जी बहुत शुक्रिया जानकारी साजा करने के लिए दिनेश और अब खबर भिंड से है जहां घोटाले की खबर सामने आई है और ये खबर बड़ी ही अजीबो गरीव मामला है जहां मजदूर मजदूरी करने गए नहीं लेकिन उनके नाम की मजदूरी निकाल ली गई जब इस मामले का खुलासा हुआ तो मजदूर हैरत में आ गए मामले की जानकारी मजदूरों को लगी तो वो भी हैरानी में पड़ गए पुरा मामला भिंड जिले के गौहत विधान सभा के अंदरगत आने वाली ग्राम पंचायत पिपहारी का है फरजी वाड़े के आरोप में ग्राम पंचायत के सच्चिव भी सामने आ रही है हाला कि अब उन पर फरजी वाड़े का आरोप लग रहा है तो मजदूर मजदूरी करने गया नहीं लेकिन एक घोटाला देखिए काफी हैरतंगेज और अजीबो गरीब घोटाला है ये उनके नाम की मजदूरी निकाल दी गई लेवरी वी थी, सत्रादारे को गरगर देख एक गौद नहीं वी थी क्या उनकाले गई थी, मजदूरी गई थी आपका नने? नहीं कहा नहीं गई थी? मजदूरी और आपने मजदूरी किये नहीं कवी? नहीं तो आपके नाम से पैसे नकाले जा रहे हैं? जी ये महमला ग्राम पंचास बेमारी का है यहां मंदूरी गा के नाम पे कापी फर्जी वाड़ा चला है लाखों रुपे का गोटाला भी हो चुका है मजदूरों के नाम से पैसे नकाले जा रहे हैं अन्य नाम मंदूरी गा के जो पोटल पे फीड किये जा रहे हैं वो कहीं मोखे पे है नहीं है एक ही कुद्रमार को नाम मदलबल के 4-5 बार फीड किया जा रहा है जिन लाएं लोगों के नाम से जिन मैदूरों के नाम से जो पैसा नकाला जा रहा है वो मौके भी नहीं है इस बीच आपको सीधे लिए चलते हैं उजैन जहां मुक्यमंदी डॉक्टर मोहन यादब क्या कह रहे सुनी तीन करोड लागत से उज्जेन में प्रस्रिक्षन के इंदर के छात्रावास का भूमी लोकारपन और यहां से जाने के बाद खुली जेल में भेरोगण के अंदर तीन करोड पचीस लाग की लागत से उसका भी हम लोकारपन कर रहे हैं तालिवाली बजाते हैं यतने लिए आपको सुगात दे रहा हूं लगबग एक करोड की लागत से पुलिस आवास के विविन नकामों का लोकारपन हो रहा है आक्या जागिर के हायर सेकेंडरी फिर वापस घटिया का नमबर आया है जोरदार तालिवाली बजा पिचतर लाग की लागत से आपके स्कूल का उन्नेन करना है हमारे अनुसुचित जाती बच्चों के लिए और OBC के बच्चों के लिए 27 लाग की लागत से इनके छात्रावास के भवन का भी लोकारपन कर रहा है जोरदार तालिया बजा है अपने इन कामों के लिए अर्थात सब मिला करके 599 करोड की लागत से तो ये कुलोज डक्ट और 218 करोड के 40 विकास करयों का भूमी पूजन और लोकारपन एक साथ एक ही मंच पे कर रहा है ताकि अपनी सोगात में देर नी लगे मैं चमा चाहता हूं माननी मुख्यमंत्री जी हम सब खड़े हो करके अभी नदन करेंगे माननी मंच भी माननी संतों को छोड़ करके सभी लोग खड़े हो करके इतने कामों के लिए खड़े हो जाई अपने इस्तान से तालियों की गड़गलाट के साथ माननी मुख्यमंत्री जी का अभी नदन कीजिए बहुत बहुत दन्यवाद मुख्यमंत्री जी आपका आभार मुख्यमंत्री जी अनिल जी ने मेरे पर और बज़ें चड़ा दिया इससे एक साथ दूसरे काम हो गए एक बार आपके साथ खड़े होके आभार कराया अगले काम फिर लाने वाला हूँ बहुत जल्दी उज्जेन नागदा पांच हजार करोड का हमारा फोरलेन का काम भी हो करके चलो होने वाला पांच हजार करोड का उज्जेन जावरा फोरलेन वाया नागदा हो करके और लगबक छे हजार करोड का ये हमारा फोरलेन कम कर रहा अपना उज्जेन इंदोर तो इसका भी भूमी पूजन बहुत जल्दी होने वाला है वर्तमान के इंदोर रोड का ये छे हजार करोड का नया काम आ रहा है और अभी तो इतनी प्रकार की सुविदा हैं और इतनी सोगात मिल रही है कल अपने उज्जेन से हेलिकाप्टर सेवा जिसके माध्यम से एक ही समय में दो घंटे के अंदर आप अपने उज्जेन के महाकालेश्वर और उंकारेश्वर के दर्सन करके हेलिकाप्टर सेवा कल आप भी ले सकेंगे कल का ये बड़ा कारिकरम होने वाला है इसी के साथ हमारे अपने उज्जेन से एक एट एकसी नया विवान चालू करना चोटा जिसके माध्यम से जबलपूर जाना है गौलेर जाना है रीवा सिंगरोली हमारे अपने बड़े इसे दूर के सहर जिनको जाने में बारा से चौदा घंटे लगते हैं हमारी हवाई आतायात की सेवा मिलेगी विवान से वो भी उज्जेन के वर्तमान के हवाई पट्टी से जिसके माध्यम से हम सीधे सीधे एक घंटे में जबलपूर पोस्ट सकेंगे या आपकी बड़ी सोगात बड़ी उज्जेन का भाग्य बदला है आपके सबके माध्यम से एक साथ इतने प्रकार के काम और एक बात कोई भी कारण से कोई भी गरीब आदमी आप सब आयुसमान कार्ड बनवा लेना जोड़दार तालीब जा यस्टशी प्रदानमद्री नरिन वोदीजी के लिए जिनके माध्यम से आयूसमान कार्ड बना लिया और अपने परिवार का जिसके पास कार्ड है हास्पीटल में भरती है और उसको जाना है अगर कोई हास्पीटल से कोई बड़े हास्पीटल पहुचाना उसकी जान बचाने के लिए तो एक पैसा नहीं लगेगा और उसको एर इंबुलेंस से हेलिकाप्टर से इंदोर दिल्ली बंबई जहां पहुचाना है हमारी सरकार उसकी पहुचा करके उसकी जान बचाने का काम करेगी किसी हलत में कोई गरीब आदमी इसके लिए किसे के प्रांट चले जाए ये संभव नहीं है और थोड़ा सा ये भी बुंजाश दिये के जो उस स्रेणी में नहीं आते हैं लेकिन पैसे वाले हैं तो उनको भी दो लाग रुपे में उसकी सुविदा देंगे ध्यान रखना है पैसे का महत्वनी है व्यक्ति की जान बचाना ये हमारे लिए एक संकल्प है और इसलिए ऐसे बहुत सारे काम और आज तो ये जो मौका मिला है मुझे इस बात की प्रसनता है आने वाले समय में इसे बहुत सारे काम हम करने वाले हैं जिसके माद्यम से अब अपने इस वो पूरे प्रदेश के कोई भी मंदिर है कोई भी हमारे अपने आदर के केंदर है प्रत्य जगे काम करते हैं हम लगातार विकास के मामले में कोई कोर कसर बाकी रखने वाले नहीं है एक के बाद एक इसी प्रकार से कामों का सिल्षला लगेगा आज चुकी थोड़े समय की मरियादा है लेकिन फिर भी यसस्वी प्रधान मंत्री नरेन बोदीजी के लिए जोड़दार ताली बजाव ये काम अगर हो रहा है तो यह उनका अशिर्वाज है और वो हमारे उज्जेन के लिए तो सुभंकर है हमारा सोभाग ये है यह सच्वी प्रधान मंत्री देश के तीसरी वार बाबा महाकाल की क्रपा से फिर मंत्री मंदल बना करके भारत को आगे बढ़ाने के लिए आगे बढ़ रहा है और उनके कारण से हमारे कोई डेवस्थान आप कभी कलपना कर सकते थे हमारे बाबा महाकाल के महालोग के लिए मुझे इस बात का अनंद है कि आज से तीन साल पहले बाबा महाकाल के महालोग का लोकारपन हुआ तो हमारे उज्जेन की दसा बदल गई लेकिन आपको एक और जानकारी दिना चाहूंगा वो जो एफारवी की प्रतिमा महाकाल मंदिर में थी जिसके कारण से वो आंधी में उड़ गई थी हमने अपने उज्जेन में कलाकारों को बुलवाया है और वो प्रतिमा बना रहे हैं माराजी सभी प्रतिमा पत्थर की बना करके महाकाल मंदिर में लगाने वाले हैं एक भी प्रतिमा इफार भी की निरेगी सब ठोस पत्थर की बनेगी और इत्ता ही नहीं महाकाल में तो बनेगी और लगेगी उजजेन में प्रतीमा बनाने का नया कार्खना चालू कर रहे हैं पूरे देश और प्रदेश में पहुचा सकेंगे अपन प्रतीमा हैं अब जैपुर जा के खरीदने की जर्वत नहीं है उजजेन में ही बनेगी प्रतीमा है हैं अरे उज्जेन आओ नहाओ डू छिपराजी में महाकाल दर्सन करो आपके मंदिर में भगवान की इस्थापना करना है तो उज्जेन से ले जाओ नि भगवान उसमें का तकलीब है यहीं प्रतिमा मिलेगी हमारे लोगों को काम मिलेगा प्रदेश में रोजगार मिलेगा और यह होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए होना चाहिए बताओ अपने हजाब से और आगे पीतल की प्रतिमा है भी हमारी सभी प्रकार की पीतल की प्रतिमा के साथ साथ पूजा पार्ट के सभी प्रकार के संसाधन जो हमारे पात्र काम में आते हैं वो भी अपने मद्यप्रदेश में बनवा करके पूरे देश को सप्लाई कराएंगे कोई तकलीब नहीं है इस बवस्ता में जोडने की